देखिए आज हम पढ़ेंगे थोड़ा सा जो अपना मध्यकालीन जो साहित्य चिंतक रहे हैं, खासकर इसमें फ्रांसीसी जो जो साहित्य साहित्य चिंतन है उसके बारे में जानेंगे। और आप देखेंगे मैक्सिमम जो आपका फ्रांस वाला जो एरिया रहा, यहाँ पर हम देखेंगे कि यहाँ से बहुत सारे जो वाद रहे हैं वो निकले हैं, जैसे आपका प्रतीकवाद हो गया या फिर कुछ और हो गया, ठीक है। मतलब यहाँ से हम ये मानते हैं कि जो आपका फ्रेंच भाषा में जो साहित्य रहा उसमें साहित्य और कला संबंधी जो चर्चा रही, और साथ ही साथ हम ये कहें कि कुछ इन्होंने अपने जो विचार और सिद्धांत जो हैं वो भी इन्होंने प्रचलित किए, खासकर फ्रांसीसी साहित्य चिंतकों ने, ठीक है। तो ये बात आपने यहाँ पर ध्यान रख लेनी है, ठीक है। और बोला ही जाता है कि जो मध्य युग रहा देखना, उसमें जो काव्यशास्त्री विचारक जो रहे वो फ्रांस में ही ज्यादातर हुए हैं। तो चलिए इनके बारे में हम थोड़ा सा जानेंगे कि क्या क्या मुख्य बातें हैं जो फ्रांसीसी चिंतकों से रिलेटेड आपको पूछी जा सकती हैं। तो पहली चीज है यहाँ पर देखिए, फ्रांसीसी चिंतक में जो पहला नाम आता है ये है बुअलो का नाम। कई जगह इसका नाम बुअलो है, कई जगह इसका नाम बोइलो है, ठीक है। तो आपने जैसे इसको याद रख लेना है वैसे ही याद रखिएगा, बुइलो या बोइलो, ठीक है, या बुअलो, ऐसे भी इसको लिखा जाता है। तो वो आपकी इच्छा है, जैसे आपकी बुक में दिया रहेगा या फिर जैसे मेरी बुक में था मैंने वैसे ही उतारा है यहाँ पर बोइलो, ठीक है। इसका समय था 1636 से लेकर के 1711 तक का समय इसका माना जाता है, इस बात को याद रखिएगा। प्रमुख जो कृतियां रही हैं इसकी देखना, पेरिस नगर से एक कवि की विदाई, ठीक है, ये इसकी रचना का नाम है। देखना पूरा का पूरा एक लाइन ही इसने लिख दी कि पेरिस नगर से एक कवि की विदाई, ये इसका पहला ग्रंथ रहा है, 1660 के आसपास इसने इसको लिखा था। और दूसरी रचना रही इसकी देखना, रोमिय नायकों के संवाद, जो रोम के नायक रहे हैं उनके जो संवाद हैं। तीसरी रचना है एल आर्ट पोइटिका, हमारे काम की सबसे महत्वपूर्ण जो पुस्तक इसकी है वो यही वाली रचना मानी जाती है, देखना एल आर्ट पोइटिका। एंड ये इसने जो आपका 1674 के आसपास इसने इसको लिखा था, ये बात भी आप याद रखिएगा कि एल आर्ट पोइटिका जो रचना रही है 1674 के आसपास की रचना मानी जाती है, ठीक है। तो ये जो रचना रही है इनकी देखना, इसी से इनके काव्यशास्त्र सिद्धांत हमें मिलते हैं। और इसमें इन्होंने क्या चीज बताई है कि जो पारलौकिक तत्व हैं, ठीक है, आ, मतलब इसको इसने क्या बोला है कि जो ईसाई अध्यात्मवाद का उसमें समावेश जो है वो नहीं होना चाहिए, ये बात इन्होंने कही थी। ये बात आपको यहाँ इस पे याद रखने की जरूरत वैसे उतनी ज्यादा नहीं है, आपको खाली इतना ही प्रश्न पूछा जा सकता है देखना बोलो से कि इनकी जो रचना है वो कौन सी रही है, खासकर kavyashastra से संबंधित। बाकी ये जो दो लंबी लंबी रचनाएं हैं इनको भी याद रखने की जरूरत आपको ज्यादा नहीं है। मुख्य रूप से आपको बोइलो से सिर्फ यही याद रख लेना है कि इनकी जो kavyashastra से संबंधित रचना रही ये रही आपकी एल आर्ट पोइटिका, जिसमें इन्होंने आपके जो जितने भी इस लोक से परे के जो तत्व है ना उनको अध्यात्मिकता या अध्यात्मवाद का समावेश उसमें इसने नहीं माना है, ठीक है। तो ये आपको ये क्या मानते हैं कि जो काल्पनिकता या अलंकारिकता है, इस तरीके के जो वर्णन रहते हैं उससे जो है आध्यात्मिकता क्या होती है वो कहीं ना कहीं खराब होती है। ठीक है, ये बात आपको यहाँ पर ध्यान रख लेनी है। नेक्स्ट आता है कि ये बोल रहे हैं कि बोइलो जो रहे ना, ये क्या थे, नव्य शास्त्र शास्त्री जो कवि माने जाते हैं। ठीक है, इस बात को आपने यहाँ पर ध्यान रख लेना है कि इनको क्या माना जाता है, नव्य शास्त्रीयवादी कवि। मतलब इन्होंने क्या किया, प्रकृति और भावना का उदात्तीकरण इन्होंने किया था। जिस तरीके से नव्यशास्त्रीय जो रचनाकार रहे हैं, आगे आप हालांकि नव्यशास्त्रवाद के बारे में विस्तार से देखेंगे कि नव्यशास्त्रवाद जो है वो क्या है। शास्त्रवाद तो हो गया आपका क्लासिज्म, जो आपके खासकर ये प्लेटो और अरस्तु ने चलाया, लेकिन नव्य शास्त्रवाद था, इसको नए तरीके से जिन्होंने जिन्होंने इस पर काम किया है। तो ये बोल रहा है कि प्रकृति और भावना का क्या करना है, उदात्तीकरण जो है ये इनका मूल कार्य रहता है जो आपके नव्यशास्त्रीय रहते हैं। तो बोइलो भी क्या माने जाते हैं, नव्यशास्त्री माने जाते हैं। ये बात भी आप साथ साथ में इससे याद रखिएगा। अब एक इंपॉर्टेंट चीज आती है देखना कि काव्य रचना में इसने विवेक परंपरा को ज्यादा महत्वपूर्ण माना है। ठीक है, विवेक को परंपरा से ज्यादा महत्व, ऐसे लिखना था इसमें कि बोइलो ने क्या किया, काव्य रचना में विवेक को परंपरा से ज्यादा महत्व दिया है। ठीक है, मतलब ये बुद्धि पक्ष को क्या करते हैं, ज्यादा महत्व देते हैं। इस लाइन को आप अच्छे तरीके से लिखिए, ये यहाँ पर आधी अधूरी होगी, ये देखना, इसको ठीक कीजिएगा। इसमें आपने क्या लिखना है कि काव्य रचना में विवेक को परंपरा से अधिक महत्व। ठीक है, या सिंपली आप ऐसे परंपरा काट सकते हैं यहां से, और आप ऐसे लिख सकते हैं कि काव्य रचना में विवेक को ज्यादा महत्व दिया है। मतलब ये कह रहे हैं कि अगर हमें क्या करना चाहिए, अगर हमने साहित्य रचना है तो उसके लिए हमें आ, मतलब जो परंपराएं चली आ रही हैं कि पहले वाले लेखक ने कैसे लिखा, वो चीज जरूरी नहीं है, बल्कि ये कह रहा है कि विवेक की आवश्यकता रहती है, ये चीज इसे बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण बनाती है। ठीक है, और प्रश्न आपको ऐसे भी पूछा जा सकता है, नहीं है कि किसने ये माना कि विवेकपूर्ण जो रचना है वही स्थायी होती है, तो आपको यहाँ पर याद रख लेना है कि ये रखा है जो आपका बोइलो ने ये माना था। ठीक है, इसको आपने यहाँ पर ध्यान में रख लेना है। और माना यह जाता है कि बोइलो जो फ्रांस के चिंतक रहे, देखना, इनसे बहुत से जो अंग्रेजी के चिंतक थे वो क्या हुए हैं, प्रभावित हुए, या कवि या जो समीक्षक हैं वो सारे ही इनसे प्रभावित माने जाते हैं। इस चीज को आप यहाँ पर ध्यान में रख लीजिएगा। ठीक है, तो ये आपने यहाँ पर इससे ध्यान रख लेना है, देखना जो आपका बोइलो बोइलो रहे हैं। ठीक है, कि काव्य रचना में ये किसको महत्व देते हैं, विवेक को महत्व देते हैं, परंपरा को नहीं मानते। ठीक है, और विवेकपूर्ण रचना ही स्थायी होती है, ये भी बोइलो ने ही माना है। ठीक, तो ये था आपका बोइलो, इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण चीजें। एक चीज जो इंपॉर्टेंट आती है इसकी देखना, इन्होंने क्या किया था कि जो लोंजाइनस रहा है, ठीक है, उसकी थी देखिए ऑन द सबलाइम, ठीक है, उसके अनुवाद में ये कह रहा है कि जो उदात उदातवाद का सिद्धांत दिया था ना लोजाइनस ने, ठीक है, इसने क्या की है, आ, मतलब अपनी अलग ढंग से इसने उसकी व्याख्या प्रस्तुत की है, ये भी माना जाता है, ठीक है, लेकिन वो आपके काम की चीज नहीं है, इसको आपने छोड़ देना है, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे कि जो बोइलो से संबंधित जो महत्वपूर्ण चीजें आती हैं, ये वाली जो बुक से मैंने यहाँ पर पीडीएफ रखी थी, देखना, इसको आपने याद रख लेना है। आई थिंक पढ़ने में थोड़ा सा ब्लर जैसा आ गया है, पर फिर भी हम पढ़ सकते हैं इस चीज को, ठीक है। यहाँ पर देखिए बोइलो ने अरस्तु और हॉरेस की अपेक्षा काव्य के जो भेद हैं वो अधिक प्रस्तुत किए हैं, ठीक है, ये चीज आपको याद रख लेनी है। देखना इसने काव्य के भेद जो है वो ज्यादा प्रस्तुत किए, कितने प्रस्तुत किए, इनमें से प्रमुख हैं देखना महाकाव्य, नाटक। पहली चीज इसने बोली महाकाव्य को, दूसरा इसने माना नाटक को। इनको लिख लेना आपने, देखना कि ये भेद जो है वो काव्य के किसने किए हैं। कभी कभार आपको इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जा सकता है, तो इसलिए आपको ये सारी चीजें पता होनी चाहिए कि जो आपके पाश्चात्य चिंतक रहे हैं, ठीक है, बोइलो जो रहे, इन्होंने क्या क्या चीजें जो है वो काव्य के भेदों के अंतर्गत रखी हैं। तो काव्य के भेद इसने हॉरेस और अरस्तु, देखिए अरस्तु ने तो छह किए थे ना, जो आपके प्रसादांत, ये जो जो जिसको हम दुखांत कहते हैं या त्रासदी कहते हैं, लेकिन इसने जो है आगे इसके अलग अलग भेद किए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्या कह रहे हैं देखिए, पहला है महाकाव्य, दूसरा आता है नाटक। नाटक के अंतर्गत इसने विषादांत और प्रहसन, मतलब जो व्यंग्यात्मक नाटक है हास्य वाले, वो भी रखे हैं। फिर उसके बाद आता है पेस्टोरल एलेजी, जिसको हम गोचारण गोचारण विरह गीत कहते हैं। देखना जो पेस्टोरल एलेजी है, देखिए इसने ये भी काव्य का भेद माना है। इसके बाद संबोधन गीत जो आपका ओड है, ये भी इसने रखा है, जिसके संबोध गीत मतलब जो आपका ओड है। चतुष्पदी सोनेट, चतुर चतुष्पदी जो चौदह पंक्तियों की कविता, ठीक है। इसके अलावा एपिग्राम है, बैलेड है, एंड रोंडू हो गया, मैड्रिगल सेटायर जिसको हम व्यंग्य काव्य कहते हैं, वुडविल इत्यादि। तो ये देखिए बहुत सारे इन्होंने क्या किए हैं, काव्य के जो अलग अलग भेद बताने की कोशिश यहाँ पर की है, ठीक है। तो ये जो पाश्चात्य या यूं कहें कि जो आपके फ्रांस में जो काव्य की प्रमुख जो भेद रहे हैं, अलग अलग तरीके से लिखा जाता है, जिसके नाम है, जैसे एपिग्राम हो गया, बैलेड हो गया, रोंडू हो गया, ठीक है। इनको आपने थोड़ा सा ध्यान रख लेना है। आपको ऐसा प्रश्न पूछा जा सकता है देखना कि epigram, ballad, rondeau, madrigal, vaudeville इत्यादि ये क्या है, तो आपको सिंपली याद रख लेना है कि ये है आपके काव्य के भेद, और ये किसने किए थे, ये किए थे बोइलो ने, और इनका संबंध जो है वो किस कहां से रहा है, तो आपको याद रख लेना है फ्रांसीसी साहित्य चिंतन से इनका संबंध रहा है। मैं बार बार कह रहा हूं देखना कि आपको लास्ट टाइम भी प्रश्न पूछे गए थे कि आपके जो ये जो इटालियन चिंतक कौन थे, वैसे ही आपको बोइलो का नाम भी याद रख लेना है, ये फ्रांसीसी चिंतक रहे हैं। और फ्रांसीसी चिंतन में ये जो है काव्य के भेद माने जाते हैं, देखना जो भी यहाँ पर हमने नाम गिनाए हैं। हालांकि महाकाव्य नाटक ये हमारे भारतीय में भी ऐसे ही आते हैं देखना, ठीक है, और व्यंग्यात्मकता भी ऐसी ही आती है, लेकिन इसमें इसको सटायर यहाँ पर लिखा है देखना अलग से। हालांकि प्रहसन के अंतर्गत भी हम हास्य चीजें रखते हैं, लेकिन सटायर थोड़ा सा अलग हो जाता है, ठीक है, इसको आप यहाँ पर ध्यान में रखिएगा। तो ये था आपका जो आपको इससे याद रख लेना है कि इसने काव्य की कौन कौन सी चीजें जो रखी हैं, ठीक है। इन भेदों का विरोध फ्रांसीसी शास्त्रवादियों ने बाद में किया था। अरस्तु और हॉरेस के मूलभूत सिद्धांतों के एक के साथ व्यंग्यात्मक चुभन ने बोइलो की रचनाओं और विचारों में एक विशिष्ट अधिकृत प्रभाव का समावेश हो गया था। वे स्वयं नवशास्त्रवादी थे, प्रकृति और भावना को उदात्तीकरण उनका मूल उद्देश्य रहा। ये चीज मैंने आपको पहले ही बता दी, तो इसको आपने ज्यादा ज्यादा याद नहीं रखना है। जो मुख्य बात है आपकी वो आपने थोड़ी सी ध्यान में रख लेनी है, ठीक है। तो ये था आपका बोइलो और उसका जो साहित्य चिंतन रहा और उसने साहित्य के जो भेद माने उन सब के बारे में हमने देखा, इसको आप थोड़ा सा याद रखिए। बाकी अब देखते हैं हम इसके बाद जो अगला पार्ट या दूसरे लेखक कौन रहे, ये थे वाल्तियर। देखिए ये नाम भी बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है देखना फ्रांसीसी साहित्य चिंतन में। अगर हम बात करते हैं इनके समय की, तो सोलह सौ चौरानवे से लेकर के सत्रह सौ अठहत्तर तक का इनका समय रहा मध्यकालीन चिंतकों में, और मध्यकाल का समय हमने अठारहवीं शती के अंत तक माना है देखना, इसको भी आप याद रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है ये समय। कब से कब तक, पहली से लेकर के अठारहवीं। लेकिन यहाँ पर हम देखते हैं कि पांचवीं से लेकर के कहाँ तक का जो समय, बीच का जो समय था वो अंधकार काल के नाम से भी जाना जाता है देखना पाश्चात्य काव्यशास्त्र में, उसको भी आपको ध्यान में रख लेना है। दूसरी चीज आती है इनका जो साहित्य को लेकर के दृष्टिकोण रहा है, देखिए वो कैसा दृष्टिकोण माना जाता है, व्यक्तिवादी दृष्टिकोण माना जाता है जो वाल्तियर रहे हैं। वाल्तियर से आपने जरूर याद रखा होगा, ठीक है, कि जो आपने मतलब पुराने पेपर में देखा होगा वाल्तियर से संबंधित प्रश्न जो है वो जरूर रहा है या पूछा गया है कि वाल्तियर का संबंध कहाँ से रहा या फिर ये किस वाद के अंतर्गत आते हैं, ये चीजें भी आपको थोड़ी सी पूछी जाती हैं। तो यहाँ पर देखिए कला, ठीक है, तो इनका संबंध जो है वो कलावाद के अंतर्गत आता है। हालांकि आगे हम एक बार फिर से जानेंगे कलावाद क्या है उसको लेकर के, लेकिन अभी फिलहाल आपको इतना याद रख लेना है कि वाल्तियर का संबंध जो है वो कहाँ से रहा एंड इन्होंने साहित्य चिंतन में क्या चीज महत्वपूर्ण मानी, ये बोला है, बोलते हैं कि एक जो अपना व्यक्ति को ज्यादा महत्व देने वाले हैं, इसलिए ये क्या करते हैं, व्यक्तिवादी दृष्टिकोण अपनाते हैं। जो हम प्रयोगवाद में देखते हैं ना, जैसे व्यक्तिकता को महत्व दिया गया है, ठीक यही चीज जो है यहाँ पर हमें वाल्तियर में भी देखने को मिलता है। इनका जो प्रमुख विचार है देखिए वो क्या है, ये मानते हैं कि कला को पूर्णतः विषय वस्तु एवं शैली के सामंजस्य से प्राप्त होती है। ठीक है, कि जो कला होती है या जो साहित्य है उसको जो पूर्णता मिलती है वो किससे मिलती है, वस्तु, विषय वस्तु एवं शैली में अगर सामंजस्य हो तभी हमारी जो रचना है वो क्या होती है या हमारी जो कला है वो पूर्ण मानी जाती है। हम ये नहीं कर सकते कि हमारा जो विषय वस्तु किसी अलग चीज को लेकर के है लेकिन उसकी जो शैली है वो हमारी उसके अनुरूप नहीं है। मान लीजिए आप प्रेम पूर्वक या प्रेम पूर्वक नहीं सॉरी प्रेम रचना कोई ग्रंथ लिख रहे हैं, ठीक है, प्रेम परक प्रेमाख्यान काव्य लिख रहे हैं, लेकिन उसकी शैली अगर प्रेम पूर्वक नहीं है, ठीक है, प्रेम निरूपित करने वाली नहीं है, तो कहीं ना कहीं वो रचना पूर्ण नहीं लगेगी हमें, ठीक है। मतलब हमें उसी स्टाइल उसी अंदाज में लिखना पड़ेगा जैसे भाव हैं उसके, ठीक है। इसको ये मानते हैं जो वाल्तियर रहे, देखना यही इनसे महत्वपूर्ण है, इसी को आपने यहाँ पर ध्यान में रखना भी है, ठीक है। फिर यहाँ पर आगे लिखा गया है देखना कि जो वाल्तेयर रहे हैं इन्होंने क्या किया, इन्होंने शैली की तीन कोटियां निर्धारित की हैं। एक है सहज, जो मतलब सिंपल सी है, स्वाभाविक सी है, जिसको हम नेचुरल कहते हैं। दूसरी आती है अलंकृत, जिसको हम अलंकृत करते हैं या बहुत ज्यादा आभूषित या बहुत ज्यादा उसमें और चीजें करते हैं, ठीक है। लास्ट में आता है आपका उदात्त शैली। तो उदात्त तो आप सब लोग जानते हैं जो सर्वगुण संपन्न मानी जाती है, इसको हम क्या कहते हैं, उदात्त शैली कहते हैं, ठीक है। तो ये बात आपको यहाँ पर याद रख लेनी है कि आपके जो ये वाल्तेयर रहे हैं इन्होंने काव्य की तीन शैलियां निर्धारित की हैं। एक सामान्य शैली रहती है, एक अलंकृत रहती है जिसमें हम अलंकारों इत्यादि का प्रयोग तो करते हैं लेकिन फिर भी वो श्रेष्ठ जो है रचना नहीं बन पाती। लास्ट आती है उदात्त शैली। उदात्त शैली में क्या चीजें रहती है देखना, जो हमने भारतीय kavyashastra में भी पढ़ा था कि जहां पर हमें अलंकार की आवश्यकता है वहां पर अलंकार रखना है, जहां पर नहीं है वहां पर नहीं रखना है, जहां पर हमें छंद या फिर किसी दूसरी रीति या कोई आपका ध्वनि का जो प्रभुत्व है उसकी जरूरत पड़ती है तो वहां पर हमें वैसे वैसे चीजों का सहारा लेना पड़ता है। और इसलिए ये बोलता है कि वही रचना जो है वो क्या है, उदात्त मानी जाती है या उदात्त शैली रहेगी, ठीक है। तो इस बात को आपने यहाँ पर ध्यान रख लेना है कि जो आपके कौन रहे, वाल्तेयर रहे हैं, इनसे संबंधित देखना कोई बड़ी बड़ी चीजें नहीं है इनसे। मैं हमेशा कहता हूं कि जो pashchatya kavyashastra है आपके लिए, खासकर lt commission वालों के लिए, वो बिल्कुल बेसिक सी चीजें हैं। अब आपको हमेशा देखिए प्रश्न ऐसा पूछा गया था कि वाल्तेयर वगैरह का जो संबंध है वो कहाँ से था, मतलब या तो कहाँ से पूछा जा सकता है या पूछा जा सकता है कि इन्होंने आ, किस वाद को लेकर के अपनी चीजें कही हैं, तो कलावाद, तो यहाँ पर कला से संबंधित चीजें आपको याद रखना है। हालांकि हम कलावाद को अलग से देखेंगे, अभी हम सिंपली देख रहे हैं इनका सामान्य परिचय। इनकी रचना के बारे में कोई खास जानकारी उपलब्ध नहीं होती है, लेकिन इतना आपको जरूर याद रख लेना है कि वाल्तेयर जो रहे हैं ये कलावादियों के अंतर्गत भी आते हैं, ठीक है। साथ ही साथ इन्होंने जो है नाटक के ऊपर भी लिखा, दर्शन शास्त्र के ऊपर भी लिखा, व्यंग्य कथाएं और काव्यशास्त्रीय रचनाएं इन्होंने जरूर लिखी हैं। ये चीज आपको यहाँ पर याद रख लेनी है। लेकिन कोई एक इंपॉर्टेंट ग्रंथ जो है वो इनका नहीं मिलता। अगर आप जो है नेट में जाके सर्च करेंगे तो डेफिनेटली आपको कुछ ना कुछ चीजें जो है वो इनसे मिल जाएंगी। लेकिन जब हम आगे आगे विस्तार से इसको पढ़ेंगे, ठीक है, जो आपके जैसे कलावाद है, जैसे आपका रूपवाद है, है ना, प्रतीकवाद है, जब इनके बारे में जानेंगे तो वहां पर आपको थोड़ी थोड़ी चीजें और इनसे संबंधित जो है वो मिल जाएंगे, ठीक है। तो फिलहाल यही था आपका वाल्तेर से संबंधित जो महत्वपूर्ण चीजें हैं। फिर आता है तीसरे नंबर पर देखिए डेनिस दिद्रो। डेनिस दिद्रो जो रहे देखना, इनका समय माना जाता है 1713 से लेकर के 1748 तक, ठीक है। इन्होंने भी जो साहित्य रहा देखना उसके अलग अलग रूपों की जो रचनाएं या विवेचनाएं जो की हैं, ठीक है। लेकिन सबसे जरूरी चीज जो आपको याद रख लेनी है कि डेनिस दिद्रो ने क्या की, वो की इन्होंने संवेदनशीलता को इन्होंने ज्यादा महत्व दिया है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है देखना ये वाली चीज जो आपको यहाँ पर याद रख लेनी है। प्रश्न ऐसे ही पूछे जाते हैं देखना कि कौन से fransisi chintk रहे जिन्होंने साहित्य में संवेदनशीलता को विशेष महत्व जो है वो प्रदान किया है, ठीक है। तो ये बात आपको यहाँ पर याद रख लेनी है। जिस तरीके से भवभूति ने देखना एकमात्र जो आपका रस रहा करुण रस, उसको प्रधानता प्रदान की थी, है ना, कि एकमात्र रस करुण है बाकी नहीं है, ठीक है। तो ये माना था भवभूति ने। लेकिन वैसे ही डेनिस दिद्रो ने भी यहाँ पर क्या महत्व दिया है, जिसको हम इमोशनलिज्म भी कहते हैं, देखना संवेदनशीलता, इसको इन्होंने विशेष महत्व प्रदान किया। और साथ ही साथ ये कहते हैं कि जो करुणा है उसको इन्होंने साहित्य रचना के मूल में माना है, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है देखना जो यहाँ पर लिखी हुई है। यही प्रश्न आपको बनेगा और एक्स्ट्रा चीजें आपको याद रखने की जरूरत यहाँ बिल्कुल भी नहीं है, ना ही इनकी कभी आपको रचनाएं पूछी गई हैं। सिंपली इतना जरूर प्रश्न आता है कि दिद्रो वगैरह का जो संबंध रहा वो कहाँ से था और इनका साहित्य को लेकर के क्या विचार रहा है। तो इन्होंने क्या बोला कि साहित्य के जो मूल में है वो क्या होना चाहिए, करुणा होनी चाहिए, ठीक है। ये चीज आपको यहाँ पर ध्यान रख लेनी है। प्रश्न उल्टा करके पूछा जा सकता है कि साहित्य के मूल में करुणा को किसने महत्व दिया, तो याद रख लेना करुणा के, करुणा को किसने माना, डेनिस दिद्रो ने, ठीक है। यही आपको ध्यान रख लेना है। और जब करुणा की बात आ गई तो समझ लीजिए संवेदनशील है, ठीक है, इसलिए इसने संवेदनशीलता को भी विशेष महत्व दिया। That's it, यही आपका काम यहाँ पर खत्म हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर आपको याद रख लेना है कि जो आपकी ये दिद्रो रहे हैं ये भाषा के स्वच्छंद एवं निरंकुश रूप का समर्थन करते थे। ये कह रहे हैं कि भाषा क्या होनी चाहिए, स्वच्छंद होनी चाहिए, मुक्त तरीके से होनी चाहिए, कि जहां पर हमें जिस चीज की जरूरत पड़ रही है, जैसी जिसको हम कहते हैं ना पात्रानुकूल भाषा की, वैसी ही आवश्यकता जो है वो रहती है। तो ये बात आप यहाँ पर इससे ध्यान में रखिएगा जो आपका डेनिस दिद्रो रहे। इससे रिलेटेड और कोई ज्यादा महत्वपूर्ण बात नहीं है आपको, है ना। सिंपल इतना आप देख सकते हैं कि जो इन्होंने भाषा के संदर्भ में क्या कहा और साहित्य रचना के मूल में इन्होंने अपनी कौन कौन सी चीजें जो है वो बताई हैं, ठीक है। इन्हीं बातों को आपने यहाँ पर याद रखना, बाकी कोई एक्स्ट्रा याद रखने की जरूरत आपको मेरे हिसाब से यहाँ पर नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया आपका डेनिस दिद्रो का नाम। फिर आता है एक नाम और देखिए, जो नाम आता है सेंट ब्यूब का। ये नाम भी एक इंपॉर्टेंट नाम है देखना, सेंट ब्यूब।
अब जो सेंट ब्यूव थे, इनका जो समय माना जाता है 1804 से लेकर के अठारह सौ उनहत्तर। हालाँकि ये इतना ज्यादा जरूरी नाम नहीं है, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत आप इसके बारे में जरूर पढ़िएगा, ठीक है। देखिए मैं एक बार फिर से आपको रिमाइंड करवा दूँ कि अगर आपको इनके बारे में कुछ भी चीजें याद नहीं रखनी है, एटलीस्ट इतना याद जरूर रखें कि इन्होंने, इनका जो संबंध था वो कहाँ से था और इन्होंने काव्य को लेकर के कोई एक आधी लाइन, जैसे डेनिस दिद्रो ने बोला ना कि संवेदनशीलता जरूरी है, करुणा मूल में होनी चाहिए, वैसी जो छोटी-छोटी चीजें बस यही याद रख लेना, एक्स्ट्रा याद रखने की जरूरत ही नहीं है आपको। अगर इतना भी नहीं पढ़ सकते कि इन्होंने काव्य को लेकर के क्या कहा, बस इतना तो जरूर याद रखिए कि ये कहाँ से रहे हैं, क्योंकि रचनाएँ इनकी उतनी ज्यादा जरूरी नहीं है, ठीक है। क्योंकि मध्यकाल में हमने पहले ही देखा था कि उतना ज्यादा ये फेमस नहीं रहा अपना, मतलब सिर्फ दांते थे यहाँ पर एक महत्वपूर्ण जो राइटर रहे, लेकिन बाकियों से हमेशा ऐसा ही प्रश्न पूछा जाता है देखना कि इनका संबंध जो है वो कहाँ से तरह था और इन्होंने कोई महत्वपूर्ण चीज जो है वो कौन सी कही है, ठीक है। अब नाम आता है यहाँ पर, देखिए कौन सा है ये जो लेखक रहे, देखना ये 19वीं शताब्दी हो गए हैं, 19वीं शताब्दी में आ गए। देखिए हम 1804 का मतलब होता है 19वीं शती, ठीक है। इनमें से जो प्रमुख प्रमुख नाम हैं वो हैं आपके सेंट व्यूव। इन्होंने क्या बोला, कलाकार को छोड़कर कलाकृति का मूल्यांकन जो है वो दुष्कृत हो जाता है। तो ये क्या बोल रहे हैं, दुष्कर हो जाता है, दुष्कृत नहीं। इनके कहने का मतलब ये है कि अगर हम क्या करेंगे, अगर हम कलाकार को छोड़ देंगे, मतलब रचनाकार को छोड़ देंगे, तो हम कलाकृति का मूल्यांकन नहीं कर सकते। ये कह रहे हैं कि जो आपका लेखक है उसके व्यक्तित्व को समझना भी जरूरी है अगर हम उसकी रचना का मूल्यांकन कर रहे हैं। तो इन्होंने कुछ अलग ही कॉन्सेप्ट दे दिया, देखना, ठीक है। <clears throat> ये क्या मान रहे हैं, ठीक है, ये बोल रहे हैं कि जो आपका कलाकार है, मान लीजिए आप एक रचनाकार हैं, आपकी क्या परिस्थितियाँ हैं, ठीक है, वो जानना जरूरी है, तब हम जो है आपकी रचना की समीक्षा कर सकते हैं। तो इन्होंने कुछ अलग सा कॉन्सेप्ट दिया, इसको आप याद रखिएगा, हो सकता है ये चीज आपको पूछी जाए। जिस तरीके से भारतीय kavyashastra में या भारतीय साहित्य आलोचना में जो है आपके शांति प्रिय द्विवेदी जो है वो प्रभाववादी समीक्षक माने जाते हैं, देखना, वैसे ही प्रभाववादी समीक्षक जो है ये कौन रहे, सेंट ब्यूव को भी माना जाता है, ठीक है। इस बात को आप यहाँ पर ध्यान में रखिएगा, ठीक है। आ, कैसे समीक्षक माने जाते हैं ये, प्रभाववादी समीक्षक। और इन्होंने क्या महत्व दिया, देखिए ये भी कलावाद को मानने वाले थे, इसलिए हमने पहले ही कहा था कि जितने भी आपके फ्रांसीसी चिंतक रहे हैं उन्होंने जो विविध वाद और सिद्धांत हैं ये ज्यादातर प्रस्तुत किए हैं इन्होंने, ठीक है। तो इनका संबंध भी कलावाद से रहा। यहाँ पर ये क्या लिखते हैं, कला कला के लिए है। जो हमने भारतीय kavyashastra जब हम पढ़ रहे थे देखना, और जब हमने काव्य के प्रयोजनों की बात की थी तो वहाँ पर हमने इस चीज को जाना था कि जो, जो आपके इनके कितने भाग किए थे हमने, तीन भाग किए थे। तो जो केवल साहित्य को क्या मानते थे, आनंद के लिए मानते थे, तो यहाँ पर इनका कान मानना यही है, ये कला कला के लिए मानते हैं। तो पहला कला जो था ये क्या है, ये साहित्य है, दूसरा कला जो है वो किसके लिए है, आनंद के लिए प्रयुक्त किया है शब्द यहाँ पर, ठीक है। तो कला कला के लिए है माना, किसने माना, सेंट ब्यूब ने भी माना है, ठीक है। इस सिद्धांत का इन्होंने क्या किया है, समर्थन किया। और इसी सिद्धांत का समर्थन जो है जर्मनी के दार्शनिक रहे हैं, देखना इमैनुअल कांट, ये नाम आपने सुना होगा, इमैनुअल कांट। और उससे आपको प्रश्न भी पूछा गया था कि ये जो इमैनुअल कांट वगैरह जो रहे हैं इनका संबंध कहाँ से था और इन्होंने कलावाद के संदर्भ में क्या मत प्रस्तुत किया है। तो उनका मत यही होता है कि कला जो है वो कला के लिए ही है। तो जर्मनी के चिंतकों ने भी फिर क्या किया, इसी सिद्धांत को प्रस्तु-, प्रस्तुत किया या इसी सिद्धांत को इन्होंने माना है कि जो साहित्य है उसका जो उद्देश्य क्या होता है, आनंद प्रदान करना होता है, ठीक है। तो ये थे आपके सेंट ब्यूब, जिनसे रिलेटेड आपको कुछ महत्वपूर्ण चीजें जो याद रखनी है। इनका सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो मुझे लगती है वो यही है कि ये मानते हैं कि किसी भी कलाकृति को हम बिना उसके कलाकार के संबंध में जाने जो है वो उसको सही ढंग से विवेचित नहीं कर सकते। तो ये इन्होंने एक अलग सा कॉन्सेप्ट दिया कि अगर मान लीजिए प्रेमचंद अगर हम पढ़ रहे हैं उसके साहित्य को, तो हमें प्रेमचंद की पारिवारिक या उसकी पृष्ठभूमि को देखना जरूरी हो जाता है, ठीक है। तो स्वाभाविक सी बात है, जिस व्यक्ति का जैसा आ, आ, मतलब आसपास का परिवेश रहता है वो वैसे ही रचनाएं लिखता है, लेकिन बावजूद ये कह रहा है कि उसका जानना जो है वो जरूरी हो जाता है, ठीक है। ये चीज सेंट ब्यूब के बारे में ज्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो ये चीज आपको यहाँ पर ध्यान में रख लेनी है, ठीक है। तो ये था आपका सेंट ब्यूब। समझ आ रही है बात या नहीं? मुश्किल तो नहीं लग रहा है? हम्म, चुप हो गए सारे लोग, नींद तो नहीं आ गई?
No sir.
हम्म, कितने लोगों को ऐसे बहुत मुश्किल लग रहा है कि पाश्चात्य काव्यशास्त्र कहाँ से आ गया, ये टॉपिक नहीं होना चाहिए था, ऐसा तो नहीं सोच रहे हैं कि बहुत मुश्किल है? सीता कह रहे हैं कि भाई मुझे तो मुश्किल लग रहा है, एंट्रीज किया है। हाँ सीता बोलो बोलो,
हाँ जी सर। सर टफ सा लग रहा है फर्स्ट टाइम देख रही हूँ सर।
मुश्किल लग। अच्छा, इससे पहले वाली जो क्लासेस आपने लगवाई थी उसमें नहीं पढ़ा था ये क्या?
नहीं सर एल टी टेट में तो नहीं पढ़ा था।
अच्छा अच्छा, एल टी टेट की क्लासेस लगाई थी आपने। ओके ओके ओके, हाँ ये lt commission में काम आएगा, देखना ये सारी चीजें।
हाँ जी सर।
बशर्ते थोड़ा थोड़ा ही पढ़ना है इनको, इसको एक साथ अगर आप सारी चीजें याद रखने की कोशिश करेंगे तो वो मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। वैसे है कुछ भी नहीं है ये, सिर्फ और सिर्फ ऐसा है कि इससे आप कभी परिचित नहीं हुए हैं, पर एक बार आप जब इसको पढ़ लेंगे ना, वही बात है, कबीर तुलसी सूर जायसी वो तो बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, है ना। शुक्ल हो गया, शिव सिंह सेंगर हो गया, गार सदातासी हो गया, उनको तो हमने पहले से ही पढ़ा शुरुआत से, लेकिन ये कम रही हमारे साहित्य में चीजें। लेकिन फिर भी देखिए, जब हम कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारियां करते हैं तो मुझे लगता है कि इस चीज को हमें वैसे सबसे पहले पढ़ना चाहिए था। जब हम साहित्य की बात कर रहे होते हैं, देखना कि पहले पहले हमने देखी, वैसे मेरा तरीका तो यही था कि पहले पहले आपको क्या पढ़ाया जाना चाहिए, आपको जो है भाषा के बारे में जो हम शुरुआत में पढ़ते ही हैं, फिर उसी भाषा से हम क्या पढ़े पहुंचते हैं, क्योंकि प्रत्येक भाषा का एक साहित्य होता है, तो साहित्य शास्त्र या kavyashastra जो तुरंत उसके बाद आ जाना चाहिए कि साहित्य क्या है, ठीक है, दूसरे नंबर पर ही। फिर तीसरे नंबर पर आएगा कि जो आपका साहित्य का इतिहास क्या रहा है, है ना, भारतीय साहित्य का, ठीक है। फिर आपको साहित्य इतिहास लेखन, परंपरा वगैरह वगैरह जो है उस तरीके से चलना चाहिए था। कुछ एक बुक्स में आपको इस तरीके से दिया भी रहता है देखना कि पहले पहले आपको भाषा से रिलेटेड या फिर साहित्य से रिलेटेड ही आता है कि साहित्य क्या है, काव्य क्या है या kavyashastra क्या है, ठीक है। तो इसलिए तब ये क्या था, तब हमें ज्यादा मुश्किल नहीं लगना था ये। पर चलिए कोई बात नहीं, जिस तरीके से आपको पेपर में भी पूछा जाता है, है ना, और जैसे आपको बुक में दिया रहता है, मैक्सिमम बुक में ऐसे ही आता है कि लास्ट में ही इनका जिक्र किया जाता है, तो ये चीज है, है ना। बस इसको देखना है आपको, एक बार पढ़ना स्टार्ट कर देंगे, नोट्स वगैरह साथ साथ में बनाते रहिएगा इसके देखना, और इसके बाहर कुछ भी नहीं है। आप बुक में देखेंगे ना तो जो काम की चीजें हैं वो मैंने यहाँ पर रख दी हैं, और जो एक्स्ट्रा अगर चीजें आपको बुक में मिलेंगी तो उनको भी साथ साथ में रखते रखना है आपने, ठीक है। वैसे काम जो करना है वो फिलहाल यही ही करना है कि इनमें क्या क्या चीजें हैं, कौन इनके ग्रंथ हैं, अगर किसी के ग्रंथ मिलते हैं तो अच्छी बात है, नहीं मिलते हैं तो सिर्फ इनकी ये जो मुख्य बातें हैं वो ध्यान रख लेनी है। एक नाम आता है देखिए हाइपोलाइट तेन। ये जो तेन है ये थे फ्रेंच विद्वान जो हमने पहले भी देखा था, इसके बारे में देखना कब, जब हम अपना साहित्य इतिहास लेखन की बात कर रहे थे और साहित्य के इतिहास को लेकर के सबसे पहले इन्होंने कहा था, इन्होंने जो अपनी विधेयवादी पद्धति दी थी वो यहाँ पर लिखा है। देखिए विधेयवादी पद्धति को जो ये क्या मानते हैं, थ्योरी ऑफ मोमेंट कहते हैं, कि जब जैसे हमने शुक्ल से भी पढ़ा था ना कि प्रत्येक देश का साहित्य वहां की जनता की चित्तवृत्ति का क्या होता है, संचित प्रतिबिंब होता है। तो उसी चीज को ये मानते हैं कि क्षण विशेष की बात जो है वो उसमें होनी चाहिए कि जब भी हम कोई साहित्य लिख रहे हैं तो उसके उसका जो समय है, उसका जो काल विशेष है, उसकी बात वहां पर जरूर होना चाहिए। तो इसमें तीन चीजें रहती हैं देखना, कलाकार पर जो प्रभाव पड़ता है, देश काल का, वातावरण का, जाति इत्यादि का। तो ये सारी चीजें हमने कहां पर देख ली थी, शुरुआत में ही देख ली थी। तो यहाँ पर एक बार फिर से आपको पूरा नाम इसका याद रख लेना है कि हाइपोलाइट तेन इसका नाम रहा है। 28 से लेकर के अठारह सौ तिरानवे तक का इसका समय रहा। तो कहने का मतलब यह है कि ये भी 19वीं शती के ही महत्वपूर्ण चिंतकों में से एक माने जाते हैं, ठीक है। प्रश्न इससे सिंपली ऐसा पूछा जा सकता है देखना कि थ्योरी ऑफ मोमेंट जो दिया है ये किसने दी, तो आपको याद रख लेना है कि जो आपका हाइपोलाइट तेन ने दिया। और इसी इसी थ्योरी के अंतर्गत जो है ये तीन चीजें आती हैं कि जो साहित्यकार है इस पर क्या रहेगा, एक तो देश मतलब अब हमारे आसपास का जो परिवेश है, वातावरण है, उसका प्रभाव रहेगा, और दूसरा है काल और वातावरण और जाति। जाति का मतलब वहां के जितने भी जन सामान्य है, मतलब वो हमारा जुड़ा हुआ होना चाहिए। तभी तो शुक्ल ने भी फिर माना देखना कि प्रत्येक देश का साहित्य क्या है, वो जन हमारी जनता की चित्तवृत्ति का संचित प्रतिबिंब है, ठीक है। तभी तो साहित्य को क्या बोला जाता है, समाज का दर्पण कहा जाता है ना, कि जो जैसे हम हमारे आसपास के जो लोग हैं, हम हम जिससे प्रभावित हो रहे हैं, मतलब परिवेश है, है ना, वही क्या है, वही साहित्य के लिए जरूरी है। तो ये माना था तेन ने, और इसको हम क्या कहते हैं, विधेयवादी पद्धति मानते हैं साहित्य की। तो विधेयवादी के जो मूल जनक हैं देखना, ये यही तेन माने जाते हैं। इसको ही आपने याद रख लेना है। कई बार ये आपको ऐसा पूछा जा सकता है देखना कि इसमें क्या क्या चीजें आती हैं, तो याद रख लेना है कि ये कलाकार पर तेन ने क्या माना, देश काल, देश काल इकट्ठे हैं, वातावरण और जाति, इन तीन चीजों का प्रभाव जो है वो रहता है, ठीक है, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट आता है यहाँ पर देखिए, अगला जो नाम है ये है चार्ल्स वादलियर का नाम। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये नाम देखना, इसको भी पुराने पेपर में पूछा गया है। अगर आपके पास पुराने पेपर्स होंगे तो वहां पर आपको ये नाम भी मिल जाएगा। चार्ल्स वादलियर ने क्या कहा देखिए, 1821 से लेकर के अठारह सौ सड़सठ तक का इनका समय रहा। अब इनसे संबंधित जो महत्वपूर्ण चीजें हैं उनको आपने यहाँ पर ध्यान में रख लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या लिखा गया है देखिए, यथार्थवादी और स्वच्छंदता का इन्होंने क्या किया, प्रतिपादन किया है। तो ये एक तो इनके अंदर जो यथार्थवादी दृष्टिकोण रहा और दूसरी तरफ जो है स्वच्छंदतावाद या स्वच्छंदता का प्रतिपादन भी इन्होंने किया है। स्वच्छंद से रूप हुआ, मतलब एक मुक्त तरीके से इन्होंने अपना साहित्य के लिए लिखा। यहाँ पर ये मानते थे कि जो कला के लिए कला है, इसको ये मानवता विरोधी मानते हैं, ठीक है। मतलब सिंपल सी बात यह है कि जो चार्ल्स वादलियर रहे, इन्होंने कला को क्या माना, ये बोलते हैं कि कला क्या है, कला के लिए कला, आनंद के लिए कभी भी साहित्य नहीं हो सकता, इसको ये मानवता विरोधी मानते हैं। देखना ये चीज आपको यहाँ पर ध्यान में रख लेनी है। जबकि पहले वाले जो लेखक हमने पढ़े, चाहे वो सेंट ब्यूब की बात की हमने या किसी और की बात की, तो उन्होंने क्या माना, उन्होंने बोला कि जो कला है वो क्या है, कला जो है वो कला के लिए ही है, आनंद के लिए। लेकिन इसने जो है कला के लिए कला सिद्धांत को क्या माना, इसको ये मानवता विरोधी मानते हैं। ये चीज इन्हें ज्यादा महत्व देती है, ठीक है। इस बात को आपने यहाँ पर याद रखने हैं, ठीक है। यहाँ पर साथ ही साथ आगे क्या लिखा है देखिए कि फ्रांस में ये प्रतीकवाद के जन्मदाता रहे। तो देखिए इन्होंने कलावाद को नहीं दिया महत्व, बल्कि प्रतीक को ज्यादा महत्व दिया है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है देखना ये चीज, ये याद आपको यहाँ पर ध्यान में रख लेना है, प्रतीकवाद, ठीक है। तो जो आपको सिंपली याद रख लेना है कि जो स्वच्छंदतावाद के बाद ही क्या माना जाता है, प्रतीकवाद को हम लेते हैं। इस चीज को आपने यहाँ पर ध्यान रख लेना है। तो प्रतीकवाद का जनक फ्रांस में किसे माना जाता है, चार्ल्स वादलियर। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर देखिए, अगर आप अभी से ही याद रख लेंगे ना इसको, कि चार्ल्स बादलेयर जो रहे हैं वो प्रतीकवादी रहे। तो जब भी हम प्रतीकवाद पढ़ेंगे या कलावाद पढ़ेंगे तो फिर आपको ज्यादा दिक्कत नहीं आएगी उसको समझने में कि प्रतीकवादियों के अंतर्गत कौन आते हैं और कलावादियों के अंतर्गत क्या आते हैं। अब प्रतीक क्या होता है? प्रतीक तो होता है जैसे सिंपली एक चिन्ह जिसको हम कहते हैं, संकेत आप जिसको कह सकते हैं, ठीक है। जैसे आपके पास पद्मावत रहा देखना, उसमें अलग-अलग प्रतीक रहे हैं, ठीक है। प्रत्येक पात्र जो है वो किसी ना किसी चीज का प्रतीक है, ठीक है। तो बाकी डिटेल में हम आगे देखेंगे, प्रतीकवाद हो गया या कोई भी जो वाद हो गया। अभी हमारा काम है सिंपली इसके बारे में थोड़ा सा जानना। तो इन्होंने क्या बोला, कला को प्रकृति की अनुकृति नहीं माना, जब बल्कि इसे क्या माना, एक जादुई चमत्कार माना है देखना जो आपका कला है। तो ये बोल रहे हैं कि ये प्रकृति की अनुकृति नहीं है बल्कि एक जादुई चमत्कार है। इनका जो सिद्धांत था ये सादृश्य सिद्धांत था, थ्योरी ऑफ थ्योरी ऑफ कॉरेस्पॉन्डेंस जिसको माना जाता है, ठीक है। तो ये प्रतीकवाद के घोषणा पत्र में इन्होंने ये चीज कही है, देखना इसको क्या कहा जाता है, प्रतीकवाद का घोषणा पत्र भी माना जाता है, जो इनका सिद्धांत रहा है, ठीक है, जिसको हम सादृश्य सिद्धांत कहते हैं। अब सादृश्य क्या होता है देखना, एक चीज को दूसरी चीज के समकक्ष रखना ही क्या है, आपका सादृश्य है, है ना। तो सिंपल सी चीज वही है कि हम एक चीज को क्या मान रहे हैं, जैसे हम पद्मावत को लेते हैं, देखना पद्मावत क्या है वहां पर, वो किसका प्रतीक है, किसके सादृश्य है, वो आपके सिंपली जहां पर हम तुलना की बात करते हैं वही आपका सादृश्य होता है, ठीक है। तो पद्मावत क्या है, वो ईश्वर का प्रतीक है, सिंपल सी बात है, है ना। तो जो आपका मन का प्रतीक है देखिए वो कौन है, वो आपका राग, आपका राजा रतन सेन है, ठीक है। तो ये क्या है, ये उसके सादृश्य है, मतलब सिंपल सी बात है, यही है सादृश्य सिद्धांत। और यही यहीं से आपको समझना है कि ये आपका क्या है, प्रतीकवाद है, ठीक है। सिंपल सी चीज है देखना, जो आपको चार्ल्स बादलेयर से याद रख लेना है, ठीक है। तो इस बात को यहाँ पर आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। चार्ल्स बादलेयर जो है ये कहाँ से थे, ये थे फ्रांस से, और इनका इन्होंने जो क्या चीज महत्वपूर्ण मानी, तो ये आ, मतलब आपको यथार्थवादी स्वच्छंदतावाद को इन्होंने प्रतिपादित किया, थ्योरी ऑफ मोमेंट जो है या थ्योरी ऑफ कॉरेस्पॉन्डेंस सॉरी, ठीक है, इसको इन्होंने रखा है, ठीक है। तो यही चीजें हैं जो इनसे महत्वपूर्ण चीजें हैं जो आपको यहाँ पर ध्यान में रख लेना है। फिर आती है देखिए इनकी जो एक कृति रही है, रचना थी इनकी फ्लावर्स ऑफ इविल, ये आपको याद रख लेना है, फ्लावर्स ऑफ इविल, ठीक है। इसमें इन्होंने क्या किया है देखना, इसमें इन्होंने 160 कविताओं को संग्रहित किया है, ठीक है। हो सकता है ये चीज आपको पूछी जाए, लेकिन वैसे इतनी ज्यादा महत्वपूर्ण ये रचना नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आपको प्रश्न आता है कि जो फ्लावर्स ऑफ इविल नाम से किसने अपनी पुस्तक प्रकाशित की, तो आपको याद रख लेना है चार्ल्स बादलेयर ने ही की है। और इसमें इन्होंने क्या किया, कितनी कविताओं को संग्रहित किया है, तो आपको सिंपली याद रख लेना है कि 150 कविताओं को इन्होंने इसके अंतर्गत रखा है, ठीक है।
तो ये बात थी जो आपको यहाँ पर ध्यान में रख लेना है थोड़ा सा, ठीक है। तो यही था, बाकी इसके अलावा इसने कोई और ज्यादा महत्वपूर्ण मान्यताएं जो हैं वो प्रस्तुत नहीं की हैं। सिंपली आपको यहाँ पर याद रख लेना है कि ये क्या रहे, कला को कला के लिए नहीं मानते हैं, उसको वो मानवता विरोधी मानते हैं, जबकि इन्होंने क्या किया, अपना जो किसको माना, प्रतीक को ज्यादा महत्व दिया है। देखना ये बात आप इससे याद रखिएगा। नेक्स्ट नाम आता है यहाँ पर देखिए गुस्ताव फ्लाबेयर का। ये नाम भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है देखना, फ्लाबेयर। कई जगह इसका नाम कुछ अलग सा मिलता है, फ्लाबेयर की जगह फ्लाबोट या कुछ ऐसा नाम है इसका, देखना बुक में मिलेगा आपको। आ, कई जगह देखना आपने एक पांड्यन पांडे वाली बुक अगर आप पढ़ रहे होंगे वहां पर सिर्फ एक या दो लाइंस में मिलेगा ये नाम फ्लाबियर, ठीक है, या फ्लाबियर्ट ऐसा नाम भी आ सकता है इसका, देखना उसमें। तो आप देखेंगे सिर्फ एक या दो लाइंस में ही वहां पर भी ये चीजें दी हुई है। तो इन्होंने क्या किया देखना, फ्लाबियर इसका जो समय अगर हम माने 1821 से लेकर के 1880 तक, 80 तक रहा। इन्होंने एक उपन्यास लिखा था, प्रसिद्ध उपन्यास, जिसका नाम था बा, मादाम बावरी, है ना, अठारह सौ सत्तावन में इन्होंने लिखा था। इस उपन्यास के जरिए इन्होंने क्या किया था, जो आपका यथार्थवाद था उसको एक नई व्याख्या इसने प्रस्तुत की है, ठीक है। तो ये बात आपको यहाँ पर ध्यान रख लेना है कि जो यथार्थवाद, देखिए अब इनका संबंध किससे आ गया, गुस्ताव फ्लावियर का संबंध जो है वो यथार्थवाद से आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर इसी उपन्यास ये क्या हो रहे हैं कि यथार्थवादी कला का आरंभ माना जाता है। तो यथार्थवाद का आरंभ किससे मान रहे हैं अब, फ्लावियर से मानते हैं। जैसे हमने शुरुआत में कहा कि जो आपका फ्रांसीसी चिंतन है देखना, वहां पर हमें जैसे तीन वाद तो हमें यहाँ पर मिल गया, देखिए प्रतीकवाद भी मिल गया, कलावाद भी मिल गया और यथार्थवाद भी अब यहाँ पर हमें मिल गया। प्रश्न आपको हमेशा ऐसे ही पूछा जाता है देखना कि यथार्थवाद के जो एक नई व्याख्या किसने प्रस्तुत की या इसका आरंभ जो है वो किससे माना जाता है, तो आपको सिंपली याद रख लेना है कि फ्लाबियर से ही माना जाता है, ठीक है। तो ये चीज आपको यहाँ पर याद रख लेना है। एंड अगर मान लीजिए आपको प्रश्न ऐसा पूछा जाता है देखना कि ये जो फ्लावियर रहे हैं यथार्थवाद की बात तो ठीक है, एक शब्द इससे आपको याद रख लेना है कि ये वैचित्र्यवाद को जो है वो ज्यादा महत्व देते हैं, ठीक है। वैचित्र्यवाद का लेखक भी कहा जाता है इन्हें, विचित्रता, ठीक है, वैचित्र्यवाद का लेखक, ये लिख लीजिएगा आप कि वैचित्र्यवाद का लेखक किसे कहा जाता है, ठीक है। तो ये याद रख लेना है आपको, आपका गुस्ताव फ्लावियर, ठीक है। तो ये चीज है इससे याद रखने लायक, बाकी इससे कोई ज्यादा एक्स्ट्रा चीजें नहीं आती है देखना फ्लावियर से, ठीक है। मादाम बावरी याद रख लेना, ये प्रश्न पूछा गया है पुराने पेपर्स में, तो उसको देखिएगा आप, है ना। मादाम बावरी उपन्यास, है ना। मादाम का मतलब है मैडम, कई जगह मैडम भी इसको लिखा हुआ है, देखिए जैसे आपको ठीक लगे जो आपकी बुक में दिया हुआ है। अगर आपके पास अभी बुक है तो उसको देख के आप पढ़ भी सकते हैं, एक आधी लाइन ही मिलेगी देखना जहां पर आपके यथार्थवाद का जिक्र होगा।
है किसी के पास बुक? अगर देख रहे हैं तो अच्छी बात है, अगर नहीं देख रहे हैं तो उसको देखते रहिए। pashchatya kavyashastra में पांड्यन पांडे वाली बुक में भी ये चीज आपको दी हुई है, पर है थोड़ा थोड़ा छोटा छोटा। तभी मैं क्या कह रहा हूँ देखना कि जब भी आप pashchatya kavyashastra पढ़ेंगे तो ज्यादा नहीं पढ़ना उसमें, उसमें आपको सिंपली एक एक पेज या दो पेजेस ही देखने हैं और उनको अच्छे तरीके से समझना है, दैट्स इट. ज्यादा एक साथ नहीं पढ़ने हैं वो। हालांकि है ही, है भी कितने से पेज उसमें देखना, पाश्चात्य के लगभग पंद्रह बीस पेजेस होंगे, है ना, तो उनको आराम से देखिएगा एक एक करके। ओके, तो ये था आपका गुस्ताव फ्लाबेर का नाम। फिर आता है अगला नाम देखिए स्टीफन मलार्मे का। fransisi chintk जो रहे हैं देखना ये बहुत ज्यादा रहे हैं, इनको आप थोड़ा सा याद रखिएगा, ठीक है। तो नाम याद रखना मुश्किल हो सकता है, लेकिन जब आप इनको वाद के जरिए अलग अलग करते हैं तो फिर ये बहुत ही कम रहेंगे, ठीक है। जैसे एक विधेयवाद हो गया देखिए अब हाई जो तेन ने दिया था, ठीक है। अब आ गया आपका स्टीफन मलार्मे, 1842 से लेकर के अठारह तक का इनका समय माना जाता है। देखिए एडगर एलन पो, ये जो एडगर एलन पो हैं ये हैं आपके अमेरिकी चिंतक, अमेरिकी कहानीकार भी इन्हें कहा जाता है। देखना शॉर्ट स्टोरी इन्होंने ही कहा था सबसे पहले, ये हमने पीछे जब कहानियों वाले पोर्शन में देखा था। तो एडगर एलन पो और चार्ल्स बादलियर से ये दोनों से क्या रहे, प्रभावित रहे। चार्ल्स बादलियर जो अभी हमने पहले पढ़ा, ठीक है। तो स्टीफन मलार्मे का जो मतलब इनके ऊपर जो प्रभाव रहा वो किन का प्रभाव रहा, एडगर एलन पो और चार्ल्स बादलियर, ठीक है। ये बात को आपको यहाँ पर ध्यान रख लेनी है, ठीक है। एंड यहाँ पर देखिए इनसे संबंधित क्या चीजें हैं, प्रतीकवादी आंदोलन का मार्गदर्शक, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये लाइन देखना, इसको आपने जरूर याद रख लेना है, हो सकता है ये चीज आपको पूछी जाए। अब इनका संबंध भी हम किससे मानेंगे, प्रतीकवाद से ही मानते हैं। तो प्रतीकवाद का इन्होंने क्या किया है, मार्गदर्शन किया है, ठीक है। और गुरु भी इन्हें माना जाता है देखना प्रतीकवाद का, याद रखिएगा जो भी आपके प्रतीकवादी रहे हैं उनको इन्होंने मार्ग प्रदर्शित किया उनका, एंड साथ ही साथ प्रतीकवादियों का गुरु भी इन्हें कहा जाता है देखना स्टीफन मलार्मे को। तो ये चीज भी आप यहाँ पर ध्यान में रख सकते हैं, ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण है देखना। एंड साथ ही साथ आगे क्या लिखा है देखिए, कविता साधना या तप। तो उन्होंने बोला कि कविता जो है वो कोई आसान काम नहीं है, ये एक क्या है, साधना है, तप है, ठीक है। बिना उसके जो है हम कविता जो है वो अच्छी तरीके से नहीं करते हैं। प्रतीक सहज व बोधगम्य नहीं, तो ये प्रतीकों को मानते हैं कि जो आपका प्रतीक है वो इतने सहज और बोधगम्य मतलब आसानी से जो है हमें नहीं समझ समझ आते, ठीक है। रोमांच और इंद्रिय चेतना महत्वपूर्ण है, तो ये बोल रहे हैं कि जो हमारा साहित्य है उसमें रोमांच और जो इंद्रिय चेतना, जिसको हम इंद्रिय चेतना भी कहते हैं कई जगह देखना, बात एक ही है, इंद्रिय, इंद्रिय मतलब जो हमारे मतलब एक तरीके से ज्ञान की जो चीजें हैं, ठीक है, उसको ये क्या बोल रहे हैं कि ज्यादा महत्व देते हैं, है ना। वो चेतना जो है वो इंद्रिय चेतना जो है वो महत्वपूर्ण है साहित्य के लिए, मतलब जिसको हम बुद्धिवाद भी कह सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज आपको यहाँ पर याद रख लेना है कि जब भी हम प्रतीकात्मकता की बात करते हैं तभी तो हम प्रतीक का पहचान कर सकते हैं ना कि कौन सा प्रतीक कैसा है। तो इसलिए ये बोल रहे हैं कि इंद्रिय चेतना का होना बहुत जरूरी है, वही महत्वपूर्ण है वही साहित्य सृजन के लिए, इसीलिए इनको इनको गुरु कहा जाता है, है ना। ऐसे हर किसी को हम जो है गुरु नहीं मान सकते। तो स्टीफन मलारमे से आपको जो मुख्य बातें हैं वो ध्यान रख लेनी है कि कविता को साधना या तप किसने माना, प्रश्न ऐसे पूछे जा सकता है। प्रतीकवादी आंदोलन का मार्गदर्शक और गुरु, ये दूसरी चीज है। स्वयं ये किससे प्रभावित थे, बादलियर और एडगर एलन पो से प्रभावित रहे, ठीक है। एंड साथ ही साथ बात आती है इनकी प्रमुख रचनाओं की, तो यहाँ पर इनकी जो रचनाएं हैं देखिए इसको आपने देखना है एक बारी। तो इनकी जो प्रमुख रचनाएं मानी जाती हैं देखिए, एक है पोइजीज, इसको याद रख रखिएगा, पोइजीज हो गया, सिलेक्टेड पोइट्री एंड प्रोज हो गया, a roll of dice and to purify the words, ये इनकी कुछ मुख्य कृतियां रही हैं। इनको एक बार आप जरूर देखिए, हो सकता है कभी कभार आपको ऐसी रचनाएं जो है वो पूछी जाएं। हालांकि ज्यादातर जो रचनाएं आपको पूछी जाती हैं देखना वो बिल्कुल प्रारंभिक, जो बिल्कुल प्राचीन थे, हैसियड, होमर, पिंडार वाले जो नाम हैं उनकी रचनाएं आपको ज्यादा जरूरी हैं वनस्पत इन रचनाकारों के, ठीक है। तो इनको आपने थोड़ा सा ध्यान में रख लेना है कि इन्होंने भी लिखा है, हो सकता है ये चीजें भी कभी कभार आपको पूछी जाएं। बाकी चीजें चार्ल्स बादलियर से रिलेटेड आपको एक्स्ट्रा जो है वो कुछ मेरे हिसाब से नहीं बनती है। जो जो मुख्य बातें थी वो यहाँ पर मैंने रख दी हैं, इनको आप एक बार जरूर देखिए, ठीक है। तो यही था आपका स्टीफन मलारमे, जिनका संबंध माना जाता है कहां से, फ्रांसीसी साहित्य चिंतन से, ठीक है। नेक्स्ट आता है यहाँ पर पॉल वर्लेन। पॉल वर्लेन भी रहे आपके फ्रांसीसी चिंतकों में एक नाम। ये संगीत को महत्व देने वाले प्रतीकवादी कवि माने जाते हैं। तो इनसे कोई ज्यादा एक्स्ट्रा चीज नहीं है देखना पॉल वर्लेन से, इनसे आपको सिंपली इतने याद रख लेना है कि ये क्या माने, मानते हैं कि जो आपका संगीत है वो काव्य के लिए जरूरी है, है ना। इन्होंने क्या किया, संगीत की जो विशेषताएं हैं या विशिष्टताएं हैं, ठीक है, उसके समावेश जो है वो इन्होंने किया है, ठीक है। तो इस बात को आपने यहाँ पर ध्यान में रख लेना है और ये भी प्रतीकवादी कवियों के अंतर्गत ही आएंगे, ठीक है। तो ये नाम हो गए आपके जो मुख्य मुख्य थे जो फ्रांसीसी चिंतकों में आपको ध्यान में रखने हैं। अब नाम आते हैं आखिरी में आपके जो अन्य रचनाकार हैं वो कौन कौन से रहे। अब कुछ नाम ऐसे होते देखना जिनसे आपको खाली इतना ही याद रख लेना होता है कि ये कहां पर मतलब किस चिंतन के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। तो फ्रांसीसी साहित्य चिंतन में वैसे तो बहुत सारे नाम आते हैं देखना, जैसे रूसो का नाम आता है, ये आपका साहित्य की अपेक्षा जो आपका इसमें ज्यादातर माना जाता है देखना, जो आपका राजनीतिक विज्ञान है उसमें इनका नाम आता है, ठीक है। तो हम साहित्य में ही इसको ज्यादा नहीं लेते हैं, इसलिए कभी कभार आपको मान लीजिए फिर भी पूछ लिया जाए तो आपको ऐसे याद रख लेना है कि इनका संबंध जो है वो फ्रांसीसी चिंतन से ही रहा है। एंड कृति थी इनकी ले कंट्रक्ट सोशल, लोक स्वीकृति के बिना उन पर कोई कानून लागू नहीं हो सकता। देखिए ऐसे कानून वगैरह की बात ही जो है यहाँ पर रूसो कर रहे हैं। तो काव्य में प्रकृति सौंदर्य को इन्होंने स्थान दिया है। कन्फेशंस नामक एक ग्रंथ रहा है, इसमें इन्होंने ये बात कही है, ठीक है।
तो ये काव्य में क्या कर रहे हैं, प्रकृति को ज्यादा मतलब प्रकृति के सौंदर्य को ज्यादा स्थान देते हैं। मान लीजिए कभी कभार अगर आपको इस तरीके से प्रश्न पूछा जाता है ना कि रूसो जो है मूल रूप से एक आपके राजनीतिक चिंतक रहे हैं, लेकिन फिर भी साहित्य के संदर्भ में उनका क्या मत रहा है, तो आपको सिंपली ऐसे याद रख लेना है कि ये काव्य में क्या करते हैं, साहित्य में प्राकृतिक जो सौंदर्य है उसको ये ज्यादा महत्व देते हैं या उसे इन्होंने स्थान दिया है। तो ये चीज है इनके बारे में इंपॉर्टेंट। बाकी इनसे याद रखने की जरूरत आपको नहीं है, सिंपली इतना ही आपको याद रख लेना है कि इनका संबंध जो था वो कहाँ से रहा। ठीक है, नेक्स्ट आता है देखिए जोला। तो जोला का नाम है प्रकृतिवादी, प्रकृतवादी उपन्यासकारों में, क्योंकि प्रकृतवादी जो उपन्यासों के बारे में जब हम पढ़ेंगे ना, जब पढ़ेंगे मतलब जब हमने पढ़ भी लिया था, जो प्रकृतिवादी उपन्यासकार रहे देखना उनका जनक माना जाता है जोला को, तो ये आपने याद रख लेना है। प्रकृतिवाद को हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं यथार्थवाद का अगला कदम। अब देखिए एक और वाद जो है यहाँ पर फ्रांसीसी साहित्य चिंतन के अंतर्गत ही आपका आ गया, तो इसको ध्यान रखिएगा देखना कि जो जोला है ये क्या है, प्रकृतवाद के जनक हैं। अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात क्या है देखना कि प्रकृतवाद को हम क्या कहते हैं, यथार्थवाद का अगला कदम मानते हैं। प्रकृतवाद को हम क्या समझते हैं, इसको हम सिंपली ऐसे लेते हैं कि वैसे यथार्थवाद अपने आप में क्या है, अपने आप में यथार्थवाद ये है कि जो चीज जैसी है उसको एज it is he present किया जाना चाहिए, लेकिन फिर भी उसकी कुछ मर्यादाएं होती हैं, उसकी कुछ सीमाएं होती हैं, एक साहित्यिक भाषा रहती है, ठीक है, उस तरीके से हम उसको करते हैं। लेकिन यहाँ पर जो प्रकृतवाद है देखना, इसमें हमें इसको कहते हैं यथार्थवाद का नग्न रूप भी कहते हैं कि मतलब जो चीज जैसे ना उसको बिल्कुल एज इट इज वैसे ही प्रेजेंट करना, वहां पर आपको किसी भी आ, आ, ये आपका जो जिसको हम ये कहते हैं मतलब सीमा का उल्लंघन करना एक तरीके से, है ना, तो हम ये नहीं कह सकते ना कि बिल्कुल आ, मतलब अश्लील भाषा का इस्तेमाल नहीं कर सकते हम साहित्य में, उसकी कुछ अपनी सीमाएं हैं, ठीक है। लेकिन जो प्रकृतवाद है ये क्या है, ये इससे भी आगे बढ़ जाता है, है ना, यथार्थवाद का। तो ये है जोला, इसको आपने याद रख लेना है, ये भी इसके अंतर्गत आते हैं, ये आपने देखा है। भारतीय दृष्टिकोण में अगर हम देखें कि प्रकृतिवादी जो उपन्यासकार रहे हैं वो कौन-कौन से थे, वो भी आपको थोड़ा सा ध्यान रख लेना है। अच्छा, किसी को पता है कौन रहे प्रकृतिवादी उपन्यासकार, कौन बताएगा? पढ़ा तो था आपने शायद उपन्यासों में, बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है देखना, प्रकृतिवादी उपन्यासकार हमारा भारतवर्ष में। हाँ जी,
पंत सर।
नहीं नहीं, वो तो प्रकृति हो गया, प्रकृत मतलब प्रकृति और प्रकृत।
प्रकृत हुआ अलग से, प्रकृति हुआ नेचर, प्रकृत हुआ मतलब यथार्थवाद के समान, थोड़ा सा उससे ज्यादा और डिटेल्ड। मतलब ये ऋषभ शरण जैन का नाम आपने सुना होगा, ऋषभ चरण जैन, ठीक है। तो उसका उपन्यास देखा होगा आपने, जो जो है देखना उनको देखिएगा, वो है आपके प्रकृतिवादी उपन्यासकार हिंदी में, उसको याद रखना है, ठीक है। चलिए बाकी नाम तो यहाँ पर सारे के सारे अब लिखे हुए हैं। आर्थर रिम्बद का नाम आता है, पॉल वेलारी का नाम आता है, देखना बर्गसा हेनरी आता है। तो ये कुछ अन्य नाम रहे हैं जो आपको फ्रांसीसी साहित्य चिंतन में खाली याद ही रखने हैं कि ये नाम भी किसके अंतर्गत आते हैं, फ्रांसीसी साहित्य चिंतन के अंतर्गत आते हैं। तो यही था आपका पूरा का पूरा फ्रांसीसी साहित्य चिंतन। जो आपके मुख्य मुख्य नाम थे वो मैंने सारे यहाँ पर रख दिए हैं, क्योंकि लास्ट टाइम हमने यही गलती की थी कि हमने कुछ एक जो बिल्कुल ऐसे जिनके बारे में रचनाएं ही नहीं मिलती हैं या फिर जिनके बारे में कोई जिक्र ही नहीं था, जैसे वो जेराल्डी शिंटो वगैरह वगैरह थे ना, उन नामों को हमने छोड़ दिया था, पर वही पेपर में आ गया था कि ये इनका संबंध कहाँ से रहा है। तो इस बारी ये गलती हम नहीं करेंगे। जो जो भी नाम है, चाहे वो छोटा नाम है बड़ा नाम है, उन सबको मेंशन इसमें किया गया है। तो अब आपको मेरे हिसाब से कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो यही था आपका आज का टॉपिक। अगर किसी ने कोई चीज पूछनी है तो फिर आप कह सकते हैं, नहीं तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। मिलते हैं कल। ऑल ओके है यहाँ तक?
Yes sir.
हाँ चलिए ठीक है, फिर कल है छुट्टी, परसों मिलते हैं मंडे को, फिर हम ठीक सुबह दस बजे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ। तब तक सब लोग पढ़ते रहिए, पढ़ाते रहिए और मुस्कुराते रहिए। Bye bye, have a good day.